मध्य प्रदेश के इलेक्शन बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं भोपाल से शिव अनुराग पटेरिया। मध्य प्रदेश के अखबारों में इन दिनों चुनावी खबरें हैं, मध्य प्रदेश की, छत्तीसगढ़ की, राजस्थान की। मध्य प्रदेश का सहोदर राज्य है, मध्य प्रदेश उद्भूत हुआ है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की खबरें भी चुनावी बहुत मध्य प्रदेश में पढ़ी जाती हैं और यहाँ के अखबारों में प्रमुखता के साथ उनको प्रस्तुत किया जाता है। आज राज्य के अखबारों में सबसे बड़ी खबर है कांग्रेस के चुनावी घोषणा पत्र में संघ का जिक्र होने को लेकर। इसके प्रश्न नंबर 80 पर कहा गया है कि अगर वो सत्ता में आए तो सरकारी जो परिसर हैं उनमें सरकारी कर्मचारियों को संघ की शाखा लगाने पर रोक लगा दी जाएगी। इसको लेकर भाजपा ने कहा है हिम्मत है तो रोक कर दिखाओ, हम शाखाएं बंद करके दिखाएंगे, कांग्रेस ने कहा है। दूसरे अखबारों ने भी इस खबर को काफ़ी प्रमुखता के साथ लिया है। इसके साथ ही बगावत भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के लिए ज़्यादा बड़ा संकट बन गई है, लेकिन कांग्रेस की तुलना में भाजपा के लिए ज़्यादा बड़ी मुसीबत है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह कहते हैं बागी हमारे लिए चुनौती नहीं, विश्वास है सभी मान जाएंगे। मानते हैं कि नहीं मानते हैं, मुझे लगता है छोटे मान गए हैं, बड़े नहीं माने हैं। जागरण इस खबर को काफ़ी प्रमुखता के साथ अपने प्रश्न नंबर दो पर लिया है, जिसमें क्या है, मान गए छोटे पर बड़े मैदान छोड़ने का तैयार नहीं। मध्य प्रदेश के पूर्व कृषि मंत्री रामकृष्ण कुसमरिया, जो दमोह जिले के दो विधानसभा क्षेत्रों से बागी प्रत्याशी, उन्होंने कहा मेरे गले में सांप का हार और मलैया के गले में फूलों का हार। और दूसरा कुसुम महदेले का एक ट्वीट चर्चा में रहा, वैसे वो खुद ट्वीट नहीं कर पाती हैं, लेकिन उन्होंने कहा उनतीस हज़ार से जीते को टिकट काटा और बारह हज़ार से हारे को आपने टिकट दिया। एक्चुअली उनके विधानसभा क्षेत्र पन्ना में पवई के हारे हुए भाजपा प्रत्याशी ब्रजेंद्र सिंह को प्रत्याशी बनाया गया है और उनका टिकट काट दिया गया है, वो बहुत नाराज हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के कद्दावर ब्राह्मण नेता, बुंदेलखंड के बड़े नेता सत्यव्रत चतुर्वेदी ने कहा है पार्टी कुछ भी कर ले लेकिन वो अपने बेटे के लिए जो सपा प्रत्याशियों के लिए प्रचार करेंगे और आसपास के जिलों में भी सपा प्रत्याशियों का प्रचार करेंगे। मुझे लगता है बड़ा संकेत कांग्रेस के लिए है कि हुजूर आपने भले ही हमें स्टार प्रचारक बना दिया हो, लेकिन हम बेटे के लिए आगे आते रहेंगे। पत्रिका में एक और खबर बड़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें कहा गया है कि शिवराज सिंह चौहान लगातार बागियों को मनाने के लिए लगे हुए हैं, कुछ मान गए हैं, कुछ रूठ गए हैं। आज की खबरों में बस इतना ही, फिर मिलते हैं। शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।